हेलो एब्रिवन कैसे हैं आप लोग वेलकम बैक तो माई चैनल किंडर जोन आप सब लोग ठीक होंगे तो मैं आज आपकी बच्चों के लिए लाए हूँ वाक सीट इससे पहले वीडियो में आपको मैंने बताया था कि मैं आपके बच्चों के लिए वाक सीट तयार करूंगी तो मैंने आपके बच्चों के लिए वाक सीट तया कि है तो वाक सीट बहुत colorful मैंने बनाई है क्योंकि बच्चों को कलर बहुत पसंद होते हैं बच्चे खेल खेल में सीख जाएंगे और बच्चे बहुत attractive भी होंगे इस वीडियो को देखके तो मैं बताती हूँ इससे पह बचल विद्चों में आपके बच्च्छों ने किया ओगा को आप पॉइंट देखिया उनको कराया होगा एक पेस्ट टेली कराएंगे आप उनको तो बच्छों के हैविट बनी रहेगी और हाथ भी सैट होगा तो आज की वीडियो में मैंने व्क्सीट बनाई है यह बॉक्सीट है देखिए इसमें मैंने यह जैसे यह स्टेंडिंग लाइन है स्टेंडिंग लाइन बच्चों के लिए मैंने बनाई है यह देखिए फ्लावर बनाए है इसमें मैंने ऐसे जॉइन किया है देखिए यह लीव है तो बच्चों को कहने है कि पीटा यह flower है यह line यह देखी dot dot दिया है मैंने dot दिया है इसको join करने है जिससे क्या होगा बच्चों को standing line बनानी आ जाएगी ओके बच्चे इसको खुसी खुसी से करेंगे बच्चों को color बहुत पसंद होते हैं तो बच्चे इसको खुसी खुसी करेंगे आप इसको देंगे आप बना सकते हैं इसको घर पर तो आप बनाएंगे इसको और बच्चे बच्चों को करने के लिए देंगे तो बच्चों के साथ बैठना पड़ेगा तभी बच्चे करेंगे यह देखिए मैंने फ्लावर बनाया है फिर उसमें क्या किया है लाइनिंग बनाएं देखिए डॉट बनाए है इस डॉट को बच्चों को जोइन करना है ऐसे ही मैंने स्लीपिंग लाइन के रिए बनाया है तो सबसे पहले मैं बच्चों को यह एक आपको वक्सीट बनानी है तो बच्चों को देना है तो बच्चों से कहना है बिटा यह जो लाइनिंग यह डॉट दे रखे हैं इसको यहां तक चाहां इसका इलीप बनी है वहां तक जॉइन करना है तो बच्चे इसको ऐसे डॉट को मिलाते रहेंगे आप करके देखेगा आपके बच्चे को यह बहुत अच्छा लगीगा आपके बच्चे को कैसा लगा मुझे ज़ुर बताईएगा यह देखेद यह डौट है इनको बच्चे इसे negatively मिलाते रहेंगे बच्चे यह देखे क्योंकि बच्चों को कलर बहुत पसंद होते हैं बच्चों को इसको करने में मजाएगा यह ऐसे मिलाते रहेंगे तो यह बच्चे स्टेंडिंग लाइन भी सीख जाएंगे ओके यह दिखिए यह फ्लावर है ना इस फ्लावर को हम यहां हीचे मिलाते रहेंगे यह दिखिए जो मैंने डॉट दिया है आप यह ऐसे डॉट लगा सकते हैं आपके घर में आप एक वाक्सीट बनाएंगे यह बहुत इजी है आपका बच्चे से बहुत जल्डी सीख जाएगा यह देखिए यह बन गई स्टेंडिंग लाइन तो बच्चों को बताना है बिटा कि यह स्टेंडिंग लाइन है कि डॉट दिये है न इसको जॉइन करना है बच्चे इसको खुशी-खुशी से जॉइन करना सीख जाएगा और बच्चे का हाद भी सेट होगा और पैंसिल की क्रिप भी बनेगी तो बच्चे के लिए वाक्सीट बहुत जरूरी होती है यह क्या स्टेंडिंग लाइन है अब मैंने बना रखी है स्लीपिंग लाइन प्यूशीट है बच्चे को बताना है कि यह क्या लेडर है यह सीडी यह ना हुआ सीरी में हम मैंने ऐसे डॉट दे रखे हैं इस डॉट को ज्वाइन करना है डॉट्स को ज्वाइन करना है इस डॉट से इस डॉट यह ज्वाइन करना है यह क्या बन गई सीरी बन गई तो बच्चों को बताना भी है यह क्या बना रखा रहा है लाइक दिस ओके डू लाइक दिस यह क्या है sleeping लाइए यह क्या है sleeping लाइए बच्चा इसको बनाता रहेगा उसको पैंसिल पकड़ने की habit बन जाएगी और पैंसिल अच्ची से चला पाएगा यह देखिए मैंने लेडर बढ़ाया है आप देख सकते हैं ऐसे ही आप भी अपने बच्चे को जोईन कराएंगे आपको इससे काफी हेल्प मिलेगी यह देखिए अब मैंने यहाँ पर एक पैंसिल भी बनाई है इसको बच्चा जोईन करेगा आप इसको बना सकते हैं इसली देखिए डॉट को जोईन करने को कहेंगे बच्चे से यह क्या बन गई पैंसिल बन गई नेक्स एक पैंसिल मैंने और बनाई है जोईन करने हैं डॉट यह कौन सी लाइन बन गई स्लीपिंग लाइन ओके आप देख सकते हैं यह स्लीपिंग लाइन बन रही है आप भी अपने बच्चे को यह सी जोईन करने को कहेंगे यह लाइन बनाए थे इसको ऐसे जोईन करके लीप तक मिला लाइन और लेडर सीड़ी बनाई यह देखिए इस परच्चे को बताना है कि यह सीड़ी है भी टैस को जोईन करने हैं यह पैंसिल है इसके डॉट-डॉट हमको जोईन करना है तो यह क्या बन जाएगी पैंसिल बन जाएगी तो नेक्स में मैंने मनाया है यह देखिए मुझे लगता है आपके बच्चे को बहुत अच्छी लगेगी यह वक्सीट यह कार्व लाइन की वक्सीट मैंने त्यार किया है कर्व लाइन में क्या होता है यह ऐसी लाइन होती है कर्व लाइन देखिए ऐसे भी हो सकते हैं और ऐसे भी हो सकते हैं लाइक दिस हैं लाइक दिस यह मैंने बलून बनाए हैं बलून बच्चों को बहुत पसंद होते हैं बलून तो मैंने कलर्फूल बलून बनाए हैं तो कहना है कि बीटा कर्व लाइन बनानी है इसमें इसको जोईन करना है देखिए ये कब बन रही है ना मोड़ी भी लाइन होती है कर लाइन ये देखिए बच्चे को बताना है कि जो डॉट मैंने दिये है उसको जोईन करना है तो आपका बच्चा इसको जोईन करेगा ये देखिए बैलोन देखें बच्चा बहुत कुछ होता है यह दिखें इसको जोइन करने हम तर्ट जोइन करने है लाइक दिस ऐसे बच्चे को डॉट जोइन करने के लिए हम कहेंगे तो बच्चा बहुत कुछी डॉट जोइन करता है तो आप इसको करके देखिएगा मुझे लगता आपका बच्चा बहुत खुश भी होगा और काम करने में इंगेज भी रहेगा थोड़ा ओके तो यह क्या होगी कव लाइन होगी अब है slanting line, slanting line क्या होती है, तिर्ची line, तो ये मैंने बादल बना रखे हैं, बादल हैं, ये बारिस की बूदे हैं, देखें ये, बारिस की बूदे हैं, तिर्ची भी जाती हैं, सीधी भी, मैंने तिर्ची बना रखे हैं, ये देखें, slanting, ये मैंने बना रखे हैं, इसको इ बनगी slanting रहे यह आप बता सकते हैं बिटा यह क्या है बारिस की फूंदें जो slanting वे में गिर रही हैं ओक्य यह देखिए आप देख सकते हैं बुदू को मैं ऐसे जोइन कर रही हूं इसे जोईन करूंगी आप भी अपने बच्चे को ऐसे कराएं अब मैंने बनाया है एक सन बनाया है सन अब इसमें भी slanting raise हैं, देखो, सूरज की किरणे हैं ना, ये भी slanting में है, देखी ये, तिरसी है ना, तो इसको भी बच्चे को मिलाने को कहिएगा, ये देखे, ये क्या बन गया, sun बन गया, sun की raise हैं, ये किरणे हैं ना, सूरज की, join करना है, इसको point को join करना है, आप भी ऐसे दे सकते हैं, अपने बच्चे को ऐसे सिखाएंगे, तो इसको बहुत मजाएगा, और खुशी से अपना work करके आपको दिखाएगा, तो ये join करना है, तो ये क्या बन गई, slanting line, ये बारिस की बूदे हैं, इसको join करेंगे, तो slanting line बन जाएगे, ये sun है, sun की raise है, इनको हम join करेंगे, क्या बन जाएगे, slanting line बन जाएगे, तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी है, आप जरूर बताएगा, तो मैंने क्या बताया, standing line, sleeping line, work seat है ये, और tab line, slanting line, तो आप मेरे चैनल को जरूर सस्क्राइब कीजिएगा, और like कीजिएगा, और next वीडियो में मैं आपको बताऊँगी, alphabet, alphabet मैं, direct आपको ABCD नहीं बताऊँगी, आपके बच्चों को, मैं बताऊँगी, जो पहले standing और sleeping line से शुरू होती है, जिसे PL, जो EG पढ़ती है बच्चे के लिए, वो मैं सबसे पहले बताऊँगी, ओके, थैंक यू,